Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको वन टू ईयर बेबी के लिए frill वाली बहुत ही प्यारी सी फ्रॉक बनाना सिखा रहे हैं। इसमें हमने बीच में एक प्लेट्स डाल दी है जिससे इसकी डिज़ाइनिंग और भी ज़्यादा खूबसूरत हो गई है। वन मीटर फैब्रिक हमने इसमें यूज़ किया है। यहाँ पर हम इसमें बटन लगा लेते हैं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये हमने एक पीस ले लिया है जिसकी लेंथ सिक्सटीन इंच है और चौड़ाई में ये एटीन इंच है। इसको हम डबल करके रख लेते हैं। टू लेयर यहाँ पर इसकी हो गई है। शोल्डर हमें इसका फोर पॉइंट फाइव इंच रखना है और आर्म होल की लेंथ हमें इसकी फोर पॉइंट फाइव इंच रखनी है। ऐसे हम इसमें सीधा निशान लगा लेते हैं। चेस्ट हमें इसकी सिक्स पॉइंट फाइव इंच रखनी है। यहाँ से चकोर कर लेते हैं। अब आर्म होल में हम गोलाई कर देते हैं। वेस्ट लाइन हमें इसकी फोर पॉइंट फाइव इंच रखनी है और वेस्ट हमें इसकी सिक्स इंच रखनी है। यहाँ से नीचे की साइड से हमें इसको वन पॉइंट फाइव इंच का निशान लगा देना है और ऊपर के निशान को इस निशान से हमें मिला देना है। यहाँ पर हम हल्की सी गोलाई कर लेते हैं। नीचे की साइड भी हम गोलाई कर लेते हैं जिससे ये फ्रॉक साइड से लटकती नहीं है। चौड़ाई में हमें 1.5 इंच नेक का निशान लगाना है और लेंथ में 3 इंच लगाना है। हम इसमें गोलाई कर लेते हैं। अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। शोल्डर पर से हम इसको हल्का सा ढालदार कटिंग करते हैं जिसकी इसकी शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। नेक भी हम इसका कटिंग कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये हम बैक पीस अपना कटिंग कर रहे हैं। ये देखिए पीस हमारा कटिंग हो गया है। अब हम बैक नेक में थ्री इंच का कट लगा देते हैं जिससे बेबी को पहनाने में परेशानी नहीं होती है। ये हमने टू इंच की पट्टी ली है और लेंथ में फोर इंच की है। इसको हम थ्री इंच कट कर देते हैं और यहाँ पर रखकर इसको लगाना है। ये हमने फ्रंट के एक पीस ले लिया है जिसकी लेंथ सिक्सटीन इंच है और चौड़ाई में ये ट्वेंटी सेवन इंच है। फ्रेंड्स, ये हमें लेंथ में सेम फ्रंट वाले पीस के बराबर लेना है। अब हम इसको डबल कर लेते हैं और इसके सेंटर में हल्का सा कट लगा लेते हैं। यहाँ से हम इसमें प्लेट्स का निशान लगा लेते हैं थ्री पॉइंट फाइव इंच और लेंथ में हमें इसको नाइन इंच सीधा निशान नाइन इंच का हम इस पर लगा लेते हैं। दूसरी साइड से भी हम इसको ऐसे कर लेते हैं और इस साइड पर भी हमें प्लेट्स का चौड़ाई में थ्री पॉइंट फाइव इंच का निशान लगाना है और लेंथ में हमें इसमें नाइन इंच का लगाना है। ये हमारी प्लेट्स डल चुकी है, इस पर हमें सीधी सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए, हमने यहाँ तक नाइन इंच तक इस पर सीधी सिलाई लगा ली है। अब हम इसको प्लेट्स को ऐसे कर लेते हैं और यहाँ पर भी एक सिलाई इसमें लगा लेते हैं। ये हमने सिलाई लगा ली है, आप देख सकते हैं प्लेट्स हमारी इस तरीके से बन गई है। ये बैक साइड है हमारी। अब हम इसको ऐसे डबल कर लेते हैं और ये प्लेट्स उठाते हुए इस कपड़े के ऊपर को रख लेते हैं, जिससे हमारी चौड़ाई ज़्यादा नहीं होगी। टू लेयर यहाँ पर इसकी हो गई हैं। अब हमें अपने बैक का पीस लेना है और इसको सेम इसके बराबर मिलाकर रख लेना है। यहाँ से हमें इसमें हल्की सी गोलाई कर देनी है और साइड में से भी हम इसमें ऐसे ही गोलाई कर देते हैं। इसमें भी हम शोल्डर पे से हल्का सा ढालदार कट कर देते हैं। नेक हमें सेम बैक पीस के बराबर इसका कट कर लेना है। दोनों पीस यहाँ पर हमारे कट कर तैयार हो गए हैं। ये देखिए फ्रंट पीस हमारा ऐसे कट गया है। अब हम इसको डबल कर लेते हैं और आर्म होल में हल्की सी गोलाई कर लेते हैं। गहराई हमें हल्की सी करनी है इसमें, जिससे इसकी शेप आर्म होल की बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। ये देखिए पीस हमारा कुछ कट कर ऐसे हो गया है। ये हमने क्रॉस पाइपिंग ली है, रेब की पाइपिंग, जिसकी चौड़ाई वन इंच है आर्म होल में और नेक में लगाने के लिए। ये हमने फ्रिल के लिए फैब्रिक लिया है, जिसकी लेंथ सिक्स इंच है और चौड़ाई में ये फोर्टी टू इंच है। एक फ्रिल हमें बैक का इतना ही रख देना है सेम, और एक फ्रंट के फ्रिल में हमें आधा फ्रिल इसमें और एक्स्ट्रा जोड़ लेना है, क्योंकि बैक का पीस हमारा प्लेट्स डलने की वजह से चौड़ाई में ज़्यादा है। इसको एक साइड से हमें फोल्ड करना है और एक साइड में चुन्नटें डाल लेनी है। अब ये बैक नेक है हमारा, इसको हम ऐसे रखते हैं और यहाँ से दूसरी साइड को पलट लेते हैं। अब हमें इसमें हल्का सा बीच में कट लगा देना है और सब फैब्रिक इसमें नीचे की साइड को करते हुए इसके ऊपर हमें एक किनारे पर सिलाई लगा देनी है। अब हम इसको अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए एक सिलाई इसके ऊपर लगा देते हैं। बीच से हम इसको चकोर कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बैक नेक हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब ये फ्रंट नेक है नेक है हमारा। इसमें हम प्लेट्स के ऊपर से नेक को सेट कर लेते हैं अच्छी तरीके से, जिससे हम इसमें जब पट्टी लगाएंगे तो हमें परेशानी नहीं होगी। एक सिलाई हमने यहाँ पर लगा ली है। ये देखिए सिलाई हमारी लग चुकी है। अब हम दोनों पीस मिला लेते हैं और यहाँ पर शोल्डर पर इसमें सिलाई लगा लेते हैं।
फ्रंट शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे हम जब स्लीव्स में लगाते हैं या आर्म होल में पाइपिंग नेक में लगाते हैं तो ये साइड से खुलते नहीं हैं। अब ये हमारी आर्म होल की अंदर की साइड को लगाने वाली पट्टी है, इसको हमें ढीला ढीला छोड़ते हुए लगाना है, किसी भी जगह से नहीं खींचना है। फ्रेंड्स, पाइपिंग हम खींच कर लगाते हैं और अगर अंदर की साइड की पट्टी लगाते हैं तो उसको हम ढीला ढीला छोड़ते हुए लगाते हैं, जिससे वो अंदर को मुड़ने में परेशानी नहीं होती है। इसमें हम अंदर की साइड में हल्के हल्के से कट लगा लेते हैं। कट लगाते समय ध्यान रखें कि आपकी सिलाई कटे नहीं। अब अंदर की साइड को इस पट्टी को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा लेते हैं। आप किसी भी चीज़ में पट्टी लगा रही हूँ, इस तरीके से अगर आप पट्टी लगाएंगी तो आपकी पट्टी बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ लगकर तैयार होगी। अब हम इसको अंदर को फोल्ड कर लेते हैं और इसके ऊपर किनारे पर सिलाई लगा लेते हैं। आप देख सकते हैं इसकी पट्टी कितनी अच्छी तरीके से लगकर ये तैयार हो रही है। ऐसे ही हमें दूसरे आर्म होल में और नेक में इसकी पट्टी लगाकर तैयार करना है। ये हमने आर्म होल में और नेक में पट्टी लगा ली है। ऐसे ही ये हमारे frill हैं। frill को हम जो हमारा फ्रंट का frill है आधा कटा हुआ इसमें जोड़ लेते हैं और इसको नीचे की साइड से बारीक सा फोल्ड कर लेते हैं। दूसरी साइड का frill भी हमें ऐसे ही फोल्ड करना है बारीक सा। फ्रेंड्स, आप इसमें किसी भी तरह का फैब्रिक कॉटन का यूज़ कर सकते हैं, जिस तरह का आपको अच्छा लगता हो। आप प्रिंट फैब्रिक में भी इस ड्रेस को बना सकते हैं। अब हमें इसमें बारीक बारीक सी चुन्नटें डालकर इसको तैयार कर लेना है। चुन्नटें आप इसमें धागे की भी बना सकते हैं। ऐसे ही हमें दूसरा frill भी अपना चुन्नटें डालकर तैयार करना है। ये देखिए हमारी चुन्नटें कितनी प्यारी सी ये डलकर तैयार हो गई हैं। पूरे frill में हमने चुन्नटें डाल ली हैं। अब हम Frock में frill को लगा देते हैं। जिस frill में हमने जोड़ डाला है वो हमें फ्रंट साइड में लगाना है और जो हमारा बिना जोड़ का frill है, कम है लेंथ में frill, उसको हमें बैक साइड में लगाना है। चुन्नटों को सेट करते हुए हम इसके ऊपर एक सिलाई लगा देते हैं।
अब हम इसके जो अंदर की साइड का फैब्रिक है उसको इस Frock के नीचे की साइड को करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा देते हैं, जिससे ये बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। बैक साइड का frill भी हमने ऐसे ही लगा लिया है। अब हम इसमें फिटिंग की सिलाई लगा देते हैं। दूसरी साइड में भी हमें इसमें फिटिंग की सिलाई ऐसे ही लगाकर तैयार कर लेनी है। ये नीचे तक के हम इसमें सिलाई लगा देते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी ये हमारी Frock बनकर तैयार हो गई है। नेक की शेप भी इसमें कितनी प्यारी आ गई है और आर्म होल की भी ये बीच में हमारी प्लेट्स आ गई हैं। बेबी के पहनकर ये ड्रेस बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है। यहाँ पर हम इसमें बटन लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।